हलो फ्रेंट्स, हमारे स्पेशल सेशन टू दो पॉइंट इंडियन पॉलिटी फोर एच्छेस 2021 में आज हम आपको बताएंगे बाहरती सयुधान में किस अनुशेद के तहट कब कब केंदर सरकार यानि संसद राज्य सूची के लिए कारण बना सकती है हम आपको बतादें जब दो या दो से हदिक राज्यों के लिए उनकी सहमती से संसद दूआरा राज्य सूची के विशेद में सयुधान के अनुशेद दो सो बावन के तहट विधी बना सकती है यानि जब दो या दो से हदिक राज्य कहें कि राज्य सूची में से इस विशे पर संसद को कहें कि आप कानून बढाएं तो वो अनुचे 222 के तहट उस विशे पर संसद कानून बढा सकती है इसके अलावा जब राज्यों में राष्ट्रपती सासन लागू रहने की स्थिति में संसद सविधान के अनुचे 357 के तहट राज्य सूची के विशे में विधी बढा सकती है यानि जब भी किसी राज्यों में राष्ट्रपती सासन यानि परिजिडेंट डू लगेगा तो संसद अनुचे 377 के तहट उस राज्यों के लिए राज्यों सूची के विशे में विधी यानि कानून बढा सकती है इसके अलावा यदि राज्य सभा को लगे राष्ट्रे हित में दोत्याही भहुमत से प्रस्ताव पारित कर देती है तो संसद सविधान के अनुचे 249 के तहट राज्यों सूची के विशे में विधी बढा सकती है यानि जब कभी भी संसद को लगेगी इस विशे पर ये विशे राज्य की सुची में है लेकिन इस विशे पर कानून बढ़ना चाहिए और राज्य उस विशे पर कानून नहीं बढा रहा तो वो राष्ट्रे हित में है उस पर कानून बढ़ना तो दोत्याही भहुमत से प राश्ट्रिय आपात की घोशना हो तो संसत सयुधान के अनुच्छे 250 के तहट विधी बना सकती है यानि जब कभी नेशनल अमर्जेंसी लगे तब भी संसत राज्य सूची के विशेव पर विधी बना सकती है हमने आपको बताया कि अनुच्छे 202 के तहट दो या दो शरीक राज्य कहें संसत को कि हमार लिए राज्य सूची पर कानुन बनाए तो संसत कानुन बना सकती है तिन सो स्तावन के तहट जब राज्य में राष्टपति सासन हो तो संसत राज्य सूची पर कानुन बना सकती है और जब जब राजी सभा को लगे कि इस पर कानून बना राष्टे हीत में है तो दो त्याही बहुमत से प्रस्ताव पारित खर उस पर कानून बना सकती है इसके लिए आधा 250 अनूशे 250 के तैद नैसनल अमर्जेंसी के दोरान भी संसत कानून बना सकती है राजी सुची पर हमारे आज के सेशन इतना है थेंक यू